हेलो फ्रेंड देखिया आज हम आपके लिए लाएं है यह दो कलर का बहुत ही सुद्धर सा डिजाइन यह देखिए कितना प्यारा लग रहा है इसे आप लीडी कार्डिगन जैकेट बच्चों के स्वेटर में बहुत ही प्यारा लगेगा यह बनाना बहुत ही आसान है बहुत इस तरह से आप अपने जब भी प्रोजेक्ट में इसको डालेंगे तो आप बारा बारा फंदो के मल्टीपल से लीजिए उसमें डिजाइन सेट करने के लिए पांच फंदे और एड कर लीजिए और दो फंदे हमारे साइड के लिए जो हम सिलाई में रखते है इसलिए दो हमारे सिलाई के लिए इस तरह से आपका प्रोजेक्ट पूरा और बहुत ही प्यारा बन कर आएगा तो आए देखें इस डिजाइन को कैसे बनाते इससे पहले कि आपने हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे पहले प तक बहुत सके तो आये देखें इस डिजाइन को कैसे बनाते हैं कि हमने बार्घ को प्रोजेट में बायों और बनाने के बांद में पहली ए creamy सी साइट से ब्सक्राइब धर साइट से प्रच्ट रूगिए हमने उसमें तोड़ी से छोड़वला है बाराव के 24 फंदे तो इसमें हैं 31 फंदे 31 फंदे मैंने डाल दी है आएए देख पहली सलाइब सीधी साइट से सभी फंदों को हमें सीधा सीधा बुनना है को हा सकते हैं कि पहली सलाई में सीधी बुनकर कम्प्लीट कर ली है अब दूसरी सलाई उल्टी तरफ से सेकेंड रो कि सभी फंदे हमें उल्टे उल्टे बुनकर कम्प्लीट कर लेने हैं तो उल्टी सलाई मारी कम्प्लीट हो गई है दूसरी सलाई अब सीधी साइट से हम दूसरा दागा जोड़ेंगे दूसरे दागा एट कर लिया है इसमें दूसरे कलर का अब हम इसमें सीधी साइड तीसरी सलाई है एक फंदा जो हमारा सिलाई वाला होता यह वह है एक फंदा सीधा बुन लिया हमने अब हम पांच फंदे और सीधे बुनेंगे पांच डिजाइन यह इतना ही पैटर्न है कि बांच फंदे सीधे बना लिए एक फंदा उताली एक फंदा लिया फिर एक सीधां ह। फिर एक फंदा सीधां है उताली यह है हूं भर्णा ऑफ कितने होंगे है ऐग चार पांच घेसा आठ नोगंद सब्सक्राइब बुर्धी ुकंप भी दरेंद फूर्ध एक वणितरा सब्सक्राइब इतना है जались फिर घना साथ सब्सक्राइब पर फिर समय इतना हिए हम वेट में एक सब्सक्राइब जोल्टें इतना हो गया है फिर से विप इğlऒए यहां से 5 फंदे ते एक दो 3 कि चार कि 5 थंड़े सीधे हो गए एक फंदा उतारेंगे एक फंदा सीधा फिर एक फंदा उतारा, फिर एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा उतारा, एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा उतार लिया, फिर से हमारे ये बारे फंदे हो गए है, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच फंदे सीधे हो गए, लास्ट वाला फंदा य पांच फंदे जो हमारे सीधे थे इनको हम उल्टा सीधा बुनेंगे एक यह सिलाई वाला है यह अलग है तो छे फंदे हमारे छे फंदे इनको हम सीधा बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 पंदे सीधे बना लिए इस फंदे धागा अपनी तरफ किया इस फंदे को हम इसी हुतार लेंगे बिना बुने परकूर पीछे करेंगे दागा पीछे करेंगे इसको हम सीधा बुनेंगे ना दागा पिखे तरफ इस फंदे को इसी उतार लेंगे दागा पीछे करेंगे इस फंदे को सीधा बोनेंगे दागा पीछे किया और अब 5 फंदे सीधे बोनेंगे 3,4,5,दाग आपनी तरह 1 पंदा इसी उतार लिया। फिर से पीछे करेंगे 1 पंदा सीधा प्रसे पंदापनी तरह जो उतारा हुगा इसको मैं उतार लेना है उल्पी में पुन्ना इवक्षे करेंगे एक फंदा सीधा फिर से एक फंदा उताल लिया थागा पीछे एक फंदा सीधा थागा अपनी तरफ इस फंदे को ऐसी उताल लेंगे बचे हुए फंदे इन सभी को सीधा बुन लेंगे अब हम सीधी साइड आ गये हैं फिप्त सलाई मारी सीधी साइड फिर से हम इस थागे का यूज करेंगे सभी फंदों को हमें सीधा बुनना है पूरी सलाई सीधी बुनकर हमें कम्प्लेट करनी है पूरी सभी फंदे सीधे बुन लेने हैं में कर दो कि दूरी से हमें बुल्टी साइड 6 रो सभी तंदों को औल्टा बनकर में कंप्लीट कर लेना है इस तरह से सभी फंदे उल्टे उल्टे बनकर कम्प्रीट कर लीजिए देखिए यह हमारी उल्टी सलाई पूरी कम्प्रीट हो गए यह हम सीधी साइड में फिर से आ गए हैं तो यह जो हमने लाइन बनाई थी इसी तरह हमें कि छे फंदे सीधे बनाने हैं एक दो तीन चार पांच और यह जो उतारा हुए फंदा इसको यह फिर से उतार लेंगे फिर एक फंदा सीधा फिर एक फंदा ऐसी उतार लिया फिर से एक फंदा सीधा एक फंदा ऐसी उतार लिया एक फंदा सीधा फंदा ऐसी उतार लिया फिर हमारे 12 फंदे हो गया पांच फंदे फिर से सीधे एक दो तीन चार पांच एक फंदा उतार लेंगे और एक फंदा सीधा फिर एक फंदा उतार लिया एक फंदा सीधा फंदा उतार लिया एक फंदा सीधा फंदा उतार लिया एक फंदा सीधा फंदा उतार लिया पचे हुए इन सब को हम लाश्ट में सीधा बुलनेंगे उल्टी साइड छे फंदी हम सीधे बुनेंगे एक दो तीन चार पांच छे ताग आपनी तरफ करेंगे उतार पर फंदीं को फर से उतार लेंगे पैदा पीछे करेंगे 1पन्दा सीधा फिर्दा पैदा पीछे करेंगे एक फंद़ सीधा फिर शेल पांच अपने एक, दो, तीन, चार, पांच तागाबनी तरफ इस तरह से घुमा कर एक फंदा उल, सीधा और एक फंदा उतार लेंगे भचे हुए फंदे बाकी सभम सीधे बुनकर कम्प्रीट कर लेंगे फिर से हम इस धागे का यूज़ करेंगे और सभी फंदों को हम सीधा-सीधा बुनेंगे कंदी से पूरी सलाई के सभी फंदों को सीधा भुन कर कम्प्री चाल लेंगे सीवी सलाई मारी इसको उलटी बुनकर कम्टीट करना है इस तरह से अच्छा इसको आप देख रहे हैं इतना ही पैटर्न आपको बार बार रिपीट करते जाना है और आपका प्रोचेक्ट बहुत ही बनकर खुबसूरत लगेगा एक वार इस दिजाइन को आप अप्लाइब कर कि अपने प्रोजेक्ट में जरूर देखिए थैंक यू फॉर वाचिंग